Hello guys, welcome to the car show. आज आपके सामने है all new 2023 Toyota Urban Cruiser Hyryder. Toyota Urban Cruiser Hyryder का प्राइस 10.48 लाख रुपीस से स्टार्ट होता है और जाता है 19.49 लाख रुपीस। इस कार के अंदर आपको यहाँ पे दो इंजन ऑप्शंस ऑफर किए जाते हैं। पहला आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है मारुति सुजुकी की तरफ से 1.5 लीटर का के वन फाइव सी सीरीज़ का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाता है 1.5 लीटर का ही टोयोटा की तरफ से प्योर हाइब्रिड इंजन। आज की इस वीडियो के अंदर ना हम इसके बेस वेरिएंट को कंपेयर करने वाले इसके टॉप एंड वेरिएंट से। ये दोनों ही कार्स ना अभी आप नियो ड्राइव में देख रहे हैं, यानी कि मारुति वाले इंजन के साथ, जो कि ना इस कार के अंदर प्रोड्यूस करता है अराउंड 103 पीएस की पावर और 137 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। बाकी 5 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ आपको ये इंजन इस कार में प्रोवाइड किया जाता है। बाकी टोटल वेरिएंट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको 4 वेरिएंट्स मेनली मिल जाते हैं, ई, एस, जी और वी। ये वाइट कलर में इसका ई वेरिएंट जिसका कि ना एक शोरूम प्राइस है 10.48 लाख रुपीस मैनुअल में। ये इसका टॉप एंड वेरिएंट वी जिसका कि ना एक शोरूम प्राइस है 15.89 लाख रुपीस मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। बाकी ऑटोमेटिक में और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा ये। तो प्राइस गैप की अगर बात करें 5.41 लाख रुपीस का इन दोनों के अंदर प्राइस डिफरेंस आ जाता है, जो कि तकरीबन आपको ऑन रोड 6 लाख रुपीस के आसपास पड़ने वाला है। तो आज की इस वीडियो के अंदर ना हम डिटेल में जानने वाले हैं कि क्या कुछ यहाँ पे डिफरेंसेस आपको मिलने वाले हैं दोनों कार्स के अंदर। सबसे पहले अगर यहाँ पे इनके फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो कुछ ऐसा आपको यहाँ पे दोनों का कंप्लीट लुक मिल जाता है फ्रंट से। इतना कोई खास मेजर डिफरेंस आपको नहीं फील होगा सिवाय इस हेडलैम्प यूनिट के। यहाँ पर आप देख सकते हैं बेस वेरिएंट के अंदर आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। टॉप एंड में आपको यहाँ एलईडी प्रोजेक्टर्स मिल जाते हैं। आगे ऊपर आप देख सकते हैं एलईडी साइड टर्न इंडिकेटर्स जो कि dual function as a LED DRL भी वर्क करती है। ग्रिल ग्लॉसी ब्लैक कलर के अंदर आ रही है, सेम ही आपको यहाँ पर इसमें मिल रही है। लेकिन इस कार के अंदर आपको यहाँ पर नीचे ग्रिल पर फ्रंट पार्किंग कैमरा भी मिल जाता है, जो कि इसके अंदर यहाँ पर मिसिंग है। बाकी ग्रे कलर के आपको नीचे इंसर्ट्स स्किड प्लेट्स पे पूरे के पूरे मिल जाते हैं। और इसके अलावा तो और फ्रंट से तो कोई खास डिफरेंस नहीं है दोनों कार्स के अंदर। साइड की अगर बात की जाए तो साइड में ना आपको यहाँ पर दोनों के अंदर ही 17 इंचेस के व्हील्स ऑफर किए जाते हैं, बट डिफरेंस आता था यहाँ पे अलॉय व्हील्स का। यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आपको मिल जाते हैं अलॉय व्हील्स जो कि आता है डायमंड कट डिजाइन में, वेयर एज इसके अंदर आपको यहाँ पर स्टील व्हील्स दिए जाते हैं जो कि आते हैं फुल व्हील कवर के साथ। टायर प्रोफाइल दोनों के अंदर ही सेम है, two one five sixty R seventeen all four disc brakes आपको यहाँ दोनों ही कार्स में मिल जाती हैं। फुल बॉडी क्लैडिंग भी आपको यहाँ दोनों कार्स में प्रोवाइड की जाती है। बाकी ना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया कार परफ्यूम के बारे में, जो कि है इन्वॉल्व वन का सिट्रस कार परफ्यूम। इसकी अगर फ्रेगरेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको इस परफ्यूम से बहुत ही ओवरऑल रिफ्रेशिंग सी फ्रेगरेंस मिल जाती है। यहाँ पर आप इसके नाम से पता लगा पा रहे होंगे कि आपको यहाँ पे फ्रेश लेमन्स की फ्रेगरेंस इस परफ्यूम से मिलने वाली है। ये परफ्यूम बहुत ईजिली टू टू थ्री मंथ्स तक लास्ट भी कर जाता है। बाकी ऊपर आपको यहाँ पे फ्रेगरेंस कंट्रोल लिड भी इसके अंदर प्रोवाइड की जाती है। और सबसे खास बात यह है कि ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, तो ज़रूर से जाकर इसे बाय करें। लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओवर को आप यहाँ पे दोनों ही कार्स के अंदर इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट एंड फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन टॉप एंड वेरिएंट की आपको यहाँ ओवर के नीचे कैमरा भी ऑफर किया जाता है।
यहाँ पर आपको कोई भी क्रोम विंडो लाइनिंग नहीं मिलेगी, इसके अंदर आपको ये चीज़ मिल जाती है। कीलेस एंट्री रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ पे दोनों कार्स के अंदर मिल जाएंगे। एक और डिफरेंस आपको यहाँ मिलेगा वो यहाँ पर इन ग्लासेस का, ये आप देख सकते हैं ग्रीन टेंट के साथ आते हैं यहाँ टॉप एंड वेरिएंट के अंदर, वेर एज यहाँ पर आपको नॉर्मल ग्लासेस इसमें ऑफर किए जाते हैं। तो ये था कंप्लीट साइड का डिफरेंस। रूफ की अगर बात करें तो यहाँ पर बिल्कुल ही प्लेन रूफ है, शार्क फिन एंटीना आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आ जाती है पैनारोमिक सनरूफ, जिसकी कि ना दोनों ग्लासेस पूरे ओपन हो जाते हैं। यहाँ पर आपको रूफ रेल्स इसमें मिल जाएंगे और पीछे यहाँ पे भी आपको शार्क फिन एंटीना इसमें दिया जा रहा है। बाकी अगर अब बात की जाए इनके बैक प्रोफाइल के बारे में तो यहाँ पर आपको दोनों के अंदर ही एलईडी टेल लैम्प्स प्रोवाइड की जा रही हैं। एंड ओवरऑल लुक आप देख सकते हैं दोनों कार्स का कंप्लीट बैक प्रोफाइल से। आपको इन दोनों कलर्स में से कौन सा कलर ज़्यादा बढ़िया लग रहा है मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। मेरे को पर्सनली ब्लैक कलर इसका ज़्यादा मस्त लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं top end V variant, rear wiper washer defogger सब कुछ है यहाँ पर इसके अंदर। ब्रेक लाइट आपको ऊपर मिल जाएगी, टोयोटा का logo, silver inserts, tail lamp LED में, अर्बन क्रूजर Hyryder की बैजिंग है, वी नियो ड्राइव की आपको यहाँ मिलेगी, रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको यहाँ मिल जाएगा। इसके अंदर आपको रियर वाइपर नहीं मिलता बट डिफॉगर ज़रूर से मिल जाएगा। बाकी का सेटअप सेम है, बस एक रिवर्स पार्किंग कैमरा इसमें नहीं आ रहा है। चार पार्किंग सेंसर्स इसमें, चार ही आपको वहाँ उसमें मिल जाते हैं। बाकी कंप्लीट लुक आप यहाँ पे दोनों का ही देख सकते हैं। और अपना खोलते हैं इनका टेल गेट और चेक कर लेते हैं अंदर बूट में क्या कुछ डिफरेंस है। तो यहाँ पर ये बेस वेरिएंट का बूट यहाँ पर आप देख सकते हैं रखे गए। यहाँ पर इसके व्हील कवर्स पार्सल ट्रेस के अंदर नहीं आ रही है। रियर सीट सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट वे में आप यहाँ पर भी इसमें फोल्ड कर सकते हैं। बूट लाइट भी आपको यहाँ नहीं मिलेगी। स्पेयर व्हील आपको यहाँ पर इसमें सेवनटीन इंचेस का मिल जाता है। बाकी ऐसा कुछ यहाँ पे कंप्लीट बूट है। इसकी अगर यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको वही सेम मिल जाता है। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन के साथ साथ रिक्वेस्ट सेंसर भी दोनों ही कार्स के अंदर प्रोवाइड किया जाता है कीलेस एंट्री के लिए। रिवर्स पार्किंग कैमरा आप इसका देख सकते हैं। बूट के अंदर यहाँ पे पार्सल ट्रे ऐड हो गई है, बाकी लगभग सेम ही है। यहाँ पर बूट लाइट और ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट भी साइड पे ऐड हो गया। स्पेयर व्हील सेम साइज का स्टील व्हील आपको यहाँ पर भी इसमें मिलता है। और ये आप देख सकते हैं कंप्लीट बूट। और अब बंद करते हैं इसके टेल गेट को एंड ना बात कर लेते हैं इनकी रियर सीट्स के बारे में। तो जो रियर सीट्स हैं उनमें यहाँ पे आपको मैं डिफरेंस दिखाता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे खोलते हैं टॉप एंड वेरिएंट का डोर। ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का सिंगल टोन ब्लैक कलर के अंदर ही आपको यहाँ पूरा मिलने वाला है। लेदर पैडिंग आपको यहाँ पर इसमें पूरी की पूरी मिल जाएगी जो कि आप देख सकते हैं। ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट्स हैं, पावर विंडो का स्विच है, यहाँ पे क्रोम डोर हैंडल आपको मिल रहा है, बॉटल होल्डर स्पीकर आपको मिल जाएगा। अंदर आपको यहाँ पर इसमें तीन हेडरेस्ट मिल जाते हैं, आर्मरेस्ट भी आपको यहाँ पर इसमें ऑफर किया जा रहा है। एंड जो ये सीट्स हैं पूरी आपको लेदर में मिल जाती हैं, कुछ इस तरह की कंप्लीट लेदर सीट्स आपको मिल रही हैं। यहाँ पर है एसी वेंट्स, नीचे आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाते हैं, मैप पॉकेट्स आ रही है इस कार के अंदर। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो ऊपर सनरूफ आ रही है, पर आपको रूफ लाइट मिल जाती है and three point seat belt है। ऐसी कुछ है यहाँ की कंप्लीट रियर सीट। और इसे अगर हम यहाँ पर कंपेयर करते हैं बेस वेरिएंट के साथ तो ना यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले बेस वेरिएंट का डोर पैड ये आपको यहाँ पर बिल्कुल सेम ब्लैक कलर के अंदर मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आ जाता है फैब्रिक का डिफरेंस। उसके अंदर आपको यहाँ पर पूरा लेदर मिल रहा था इस पर भी और इस पर भी, लेकिन इसमें आपको यहाँ पे फैब्रिक मिल रहा है और यहाँ पे तो हार्ड प्लास्टिक मिल रहा है, ठीक है। बाकी क्रोम डोर हैंडल इसके अंदर भी है। इसके अंदर यहाँ पे स्पीकर नहीं है, खाली जगह है, उसके अंदर आपको स्पीकर भी मिल रहा था। बॉटल होल्डर है, फैब्रिक के अंदर यहाँ सीट्स आने वाली हैं कुछ इस तरह के डिज़ाइन पैटर्न के साथ। आर्मरेस्ट तीन हेडरेस्ट आपको यहाँ पर भी इसमें मिल रहे हैं। रियर एसी वेंट्स आ रहे हैं, नीचे आपको टाइप सी वाले पोर्ट्स नहीं मिल रहे हैं, मैप पॉकेट्स इसमें भी आ रही हैं। रूफ लाइट आपको वहाँ मिलेगी, सनरूफ आपको यहाँ पर इसमें नहीं दी जा रही है। तो ये थे रियर सीट के डिफरेंसेस। और अब चलते हैं यहाँ पर फ्रंट सीट में एंड वहाँ पर चलकर देखते हैं क्या कुछ डिफरेंट है। तो पहले हम चलते हैं यहाँ बेस वेरिएंट के अंदर। ये आप देख सकते हैं बेस वेरिएंट का डोर पैड जो कि ना कुछ इस तरह के कंप्लीट आ रहा है। ऑल फोर पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, ओवर वी एम के कंट्रोल्स आपके आगे मिल जाएंगे। यहाँ पर है पूरी फैब्रिक पैडिंग, यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक है, क्रोम डोर हैंडल, इसके अंदर आपको यहाँ स्पीकर मिल जाएगा। इस बेस वेरिएंट के अंदर भी ना आपको यहाँ पे टू स्पीकर्स ऑफर किए जा रहे हैं। टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आपको टोटल सिक्स स्पीकर्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ड्राइवर साइड सीट है, हाइट भी आप इसकी एडजस्ट कर सकते हैं। फैब्रिक के अंदर ये सीट्स रहने वाली हैं एंड कुछ ऐसा डैशबोर्ड लेआउट आपको यहाँ कंप्लीट मिल जाता है। स्टार्ट स्टॉप स्विच आपको यहाँ बेस वेरिएंट से मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। बाकी ओवरऑल डैशबोर्ड लेआउट कुछ इस तरह का आने वाला है। कीज़ आपको यहाँ पे दोनों कार्स के अंदर बिल्कुल सेम मिलेगी, लॉक और अनलॉक के ऑप्शन के साथ। चलिए अब कर लेते हैं एक बारी कार का इग्निशन ऑन। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका instrument cluster complete white illumination के साथ आपको ये इस कार में प्रोवाइड किया जा रहा है। और एमआईडी स्क्रीन भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्टीयरिंग व्हील आपको यहाँ कुछ ऐसा मिलेगा, लेदर आप नहीं है। मीडिया कंट्रोल्स आपको मिलते हैं, लेकिन म्यूजिक सिस्टम आपको यहाँ नहीं मिल रहा है। एडजस्टमेंट की अगर इसके बात करें तो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ही वेज में आप बेस वेरिएंट के अंदर भी इसे एडजस्ट कर सकते हैं। हेडलैम्प का टॉगल, वाइपर के लिए टॉगल, बाकी यहाँ पर कोई भी स्क्रीन वगैरह नहीं आ रही है इसमें। AC vents matte black finishing के साथ आते हैं। फुली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आ रहा है इस कार के अंदर। यहाँ पर कोई भी यूएसबी के पोर्ट या वायरलेस चार्जर इसमें नहीं मिलने वाला है। गियर लीवर कुछ इस तरह का मैनुअल हैंड ब्रेक है, आर्मरेस्ट आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है लेदर पैडिंग के साथ एंड इसके अंदर स्टोरेज स्पेस भी आ रही है। और ये आप देख सकते हैं ये वाली सीट्स भी, यहाँ पर सनरूफ नहीं है, दो रूफ लाइट्स आपको यहाँ कुछ ऐसी मिल जाएंगी। Manual day and night IRVM आ रहा है इस कार के अंदर। यहाँ पे आपको पूरे हार्ड प्लास्टिक्स ही ऑफर किए जाते हैं। बाकी ये वाली कार आपने कंप्लीट देख लिया। सेफ्टी में ना आपको यहाँ पर दो एयर बैग्स मिलेंगे, फ्रंट टू एयर बैग्स इसमें आ रहे हैं, उसके अंदर आपको छः एयर बैग टोटल मिल जाते हैं। और ना अब चलते हैं वी वेरिएंट के अंदर एंड वहाँ पर चलकर देखते हैं कि क्या कुछ एक्स्ट्रा आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है। मेजरली ना जो प्राइस का इतना गैप है वो यहीं पर आपको पता लगने वाला है। छः लाख रुपए कम नहीं होते, तो स्पेंड आपको सोच समझ के करने चाहिए। ये आप देख सकते हैं इसका कंप्लीट डोर पैड, पूरी प्रीमियम फिनिशिंग लेदर पैडिंग आपको मिलेगी, ग्लॉसी ब्लैक टचेस आपको मिलेंगे, ग्रीन टिंटेड ग्लासेस इसमें आ रहे हैं। बाकी यहाँ पर ट्विटर भी है, नीचे स्पीकर भी है, सीट्स मैनुअली एडजस्ट करनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पर आपको लेदर सीट्स इसमें मिल रही है। फैब्रिक आपको मिलती थी बेस वेरिएंट में। कीज बिल्कुल ही सेम है लॉक अनलॉक के ऑप्शन के साथ। यहाँ पर आ गया इसका इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच।
एंड डैशबोर्ड लेआउट की बात करें तो कुछ ऐसे यहाँ पे कंप्लीट इसका डैशबोर्ड लेआउट आ जाता है। एंड यहाँ पर क्रूज कंट्रोल आपको मिल जाएगा, लेदर आप स्टीयरिंग व्हील इस कार के अंदर आ रहा है। ऑटो हेडलैम्प्स आपको यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं, फ्रंट रियर वाइपर के लिए आपको यहाँ दोनों टॉगल्स मिलेंगे। ऑटो डिमिंग आईआरवीएम आ गया इसके अंदर, मैसिव पैनोरामिक सनरूफ आ गई इस कार के अंदर,
Fuel level is low. Please fill the tank immediately.
Voice commands आ गए हैं। बाकी सनरूफ का व्यू आप देख ही सकते हैं कितना अमेजिंग है। 360 कैमरा आ रहा है इस कार के अंदर, ये आप देख सकते हैं। 9 इंचेस की स्क्रीन है, Android Auto, Apple CarPlay, A M F M, Bluetooth, U S B सब कुछ आपको यहाँ पर इसके अंदर मिल जाता है। एंड ऐसा कुछ यहाँ का इसका कंप्लीट इंटरफेस रहने वाला है। कार के रिलेटेड भी आप काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें चेक कर सकते हैं। ग्लॉसी ब्लैक आपको ये पूरा पैनल मिल जाएगा, एसी आप देख सकते हैं, वायरलेस चार्जर इसमें भी नहीं है, यूएसबी का पोर्ट आपको मिलेगा, गियर लीवर आप देख सकते हैं थोड़ा सा डिफरेंट है उससे। बाकी यहाँ पर एक व्यू का बटन है, इसको प्रेस करने पर अगेन कैमरा का व्यू आपका पूरा शुरू हो जाएगा। सनरूफ खोलते हैं इसकी पूरी, ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसी आपको यहाँ सनरूफ मिल जाएगी। दोनों के दोनों ग्लासेस ना इसके पूरे ओपन हो जाते हैं। तो ये देखो है ना कितनी मस्त प्रॉपर वाइड ओपनिंग है इसकी। बाकी यहीं से आप इसे बंद भी कर सकते हैं सिंगल प्रेस में ही। आपको यहाँ पर इसमें एम्बिएंट लाइट मिल जाएगी, लेदर पैडिंग आपको यहाँ पर इसमें दी गई है, सॉफ्ट टच मिलता है। सेफ्टी में आपको यहाँ 6 एयर बैग्स मिल जाते हैं, यहाँ पे पिलर्स पे एयर बैग वगैरह भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट कार, यहाँ पर रूफ लाइट्स थोड़े डिफरेंट स्टाइल में, सनग्लास होल्डर इसके अंदर आ गया, ठीक है। और यहाँ पर वैनिटी मिरर वगैरह आपको मिल जाता है। और अब बंद करते हैं इसको यहाँ से एंड बात कर लेते हैं ओवरऑल कि कौन सी कार ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। तो यार देखो वैल्यू फॉर मनी मेरे हिसाब से बेस वेरिएंट है इस कार का। क्लियर कट आपको बताऊंगा, मेरे को पर्सनली बेस वेरिएंट इसका ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगता है। 10.48 लाख रुपीस वही इंजन है एंड आफ्टर मार्केट आप काफ़ी ज़्यादा इसमें काम करवा सकते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा इसे अच्छा वेरिएंट बना सकते हैं। मेरा टॉप एंड वेरिएंट के अंदर भी कुछ ऐसे बढ़िया बढ़िया फीचर्स मिलते हैं जो कि आप इसमें नहीं लगवा सकते, जैसे कि पैनोरामिक सनरूफ हो गई, वो आप यहाँ पर इसमें कभी भी नहीं लगवा पाओगे। बाकी अलॉय व्हील्स वगैरह तो चलो आप ये सेम इसके अंदर भी इंस्टॉल करवा सकते हो। यहाँ पर टॉप एंड वेरिएंट को उस बंदे को कंसिडर करना चाहिए जिसको कुछ भी आफ्टर मार्केट टच नहीं करवाना अपनी कार के अंदर एंड बिल्कुल वो चाहता है कि एक बार ही कार लूँ और कद कुछ नहीं मेरे को इसमें चेंजेस वगैरह करवाने, उन लोगों के लिए यहाँ पर बना टॉप एंड वेरिएंट। बाकी अगर आप छेड़खानी बाहर से करवाना चाहते हो तो ई वेरिएंट इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बाकी overall as a product Toyota Urban Cruiser Hyryder काफ़ी ज़्यादा एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। अगर हम इसे डायरेक्टली कंपेयर करते हैं इसके राइवल से, जैसे कि क्रेटा वगैरह से, काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर्स आपको यहाँ पर इन दोनों में ऑफर किए जाते हैं। बेस वेरिएंट से देखो यार, इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच वगैरह आपको सब कुछ ही ऑफर किया जा रहा है, जो कि ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है।
बाकी तो गाइस यही थी complete video. I hope you all enjoyed this video. Please share it with your friends and family. And guys if you like this video please do hit the like button and also comment down below कि आप इन दोनों वेरिएंट्स में से कौन सा वेरिएंट चूज़ करने वाले हैं। और साथ ही आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा इन्वॉल्व के कार परफ्यूम का, जिससे कि जाकर आप ज़रूर से बाय कर लें ताकि आप भी मेरे अपनी कार के अंदर एक बहुत ही बढ़िया फ्रेगनेंस का मज़ा ले सकें। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो ज़रूर से वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ शेयर भी करते हैं फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। Thank you.